हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबका हमारे चैनल Dabbler Cinema में स्वागत है। कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आपका प्यार ही हमारे लिए सबसे बड़ा उपहार है। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। पठान और jawan के बाद शाहरुख खान के तमाम चाहने वालों को उनकी अगली फिल्म डोंकी का इंतजार है। पिछले कुछ दिनों से डोंकी के पोस्टपोन होने की बातें हो रही हैं, लेकिन अब खुद किंग खान ने अपनी इस फिल्म की रिलीज डेट बता दी है। साल 2023 पूरी तरह से शाहरुख खान के नाम है। शुरुआत हुई है पठान से, जिसने वर्ल्ड वाइड 1050 करोड़ की कमाई की है। पठान के लगभग साढ़े छह महीने बाद वो jawan लेकर आए हैं। इस फिल्म ने भी तूफान मचा दिया है। आठ दिन और दुनिया भर में इस फिल्म ने छह सौ छियानवे करोड़ की कमाई कर ली है। इन दोनों फिल्मों के बाद अब बारी है डोंकी की। डोंकी को बॉलीवुड के दिग्गज डायरेक्टर राजकुमार हिरानी बना रहे हैं। पहले से ही ये फिल्म इसी साल क्रिसमस पर रिलीज होने के लिए तय है, लेकिन jawan के रिलीज के बाद बीते कुछ दिनों से ऐसी चर्चा हो रही है कि डोंकी की रिलीज डेट पोस्टपोन हो सकती है। लेकिन इस रूमर्स पर ब्रेक लगाते हुए शाहरुख ने बता दिया है कि डोंकी कब आएगी। शुक्रवार के दिन मुंबई में हुए jawan के सक्सेस इवेंट में शाहरुख ने डोंकी को लेकर बात की। उन्होंने कहा, 26 जनवरी से हमने शुरुआत की। रिपब्लिक डे, ये बहुत ही खास दिन है। जन्माष्टमी, कृष्ण जी के जन्म पर हमने jawan फिल्म रिलीज की। अभी नया साल आने वाला है, क्रिसमस है, उस पर हम डोंकी लेकर आएंगे। आगे मुस्कुराते हुए शाहरुख ने कहा, सारे नेशनल इंटीग्रेशन रखता हूँ। वैसे भी जब मेरी फिल्में रिलीज होती हैं तो उस दिन तो ईद होती ही है। शाहरुख की इन बातों से साफ हो गया है कि डोंकी क्रिसमस पर ही देखने को मिलेगी। वहीं पठान और jawan के धमाके के बाद ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि डोंकी के जरिए भी वो कुछ अलग करेंगे। पठान और jawan की बम्पर कमाई के बाद शाहरुख इकलौते ऐसे एक्टर बन चुके हैं जिन्होंने एक साल में दो पाँच सौ करोड़ क्लब वाली फिल्में दी हैं। वहीं जिस रफ्तार से jawan आगे बढ़ रही है, वो दिन दूर नहीं जब उनकी ये फिल्म 1000 करोड़ क्लब में शामिल हो जाएगी। उसके बाद किंग खान के नाम एक साल में दो एक हज़ार करोड़ क्लब वाली फिल्में देने का रिकॉर्ड दर्ज हो जाएगा। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें बताएं और अपना सुझाव भी दें ताकि हम आपके सुझाव पर काम कर सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।